हेलो, आज हम बात करेंगे ये जो PWM module है इसको चार अलग अलग लोड लगा के, मतलब एक एलईडी, नेक्स्ट टाइम फिर Buzzer और नेक्स्ट टाइम DC Motor और servo motor लगा के वो कैसे काम करता है उसको देखेंगे। तो पहला सर्किट रहा एलईडी लगा के, यहाँ एक एलईडी है और सीरीज रजिस्टर है और मॉसफेट में उसको ड्राइव करते हैं। वो मॉसफेट का जो गेट है वो PWM आउटपुट PWM से मिलता है, उसको मॉसफेट गेट में देते हैं। अब हम देखते हैं एक मॉड्यूल से ड्यूटी साइकिल को चेंज कर रहे हैं। ड्यूटी साइकिल चेंज करने से क्या होता है, हम देखते हैं यहाँ वोल्टेज कम होते जा रहा है और ड्यूटी साइकिल बढ़ाने से और देखिए ये वोल्टेज बढ़ते जा रहा है और ये जो एलईडी है वो एलईडी धीरे धीरे जलना शुरू करता है, धीरे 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 बढ़ता है तो वोल्टेज भी बढ़ते जाता है। तो जो ड्यूटी साइकिल का ये है अक्सर, मतलब वोल्टेज को वो कम बेसी कर देता है। और अगर हम फ्रीक्वेंसी चेंज करेंगे, ये देखिए ये कुछ चेंज नहीं होता है, क्योंकि फ्रीक्वेंसी चेंज करने से ड्यूटी साइकिल का जो इफेक्ट है, ड्यूटी साइकिल में जो वोल्टेज कम बेसी हो रहा था वो नहीं होता है। तो इसीलिए फ्रीक्वेंसी में इसका इंटेंसिटी कम नहीं होता है या वोल्टेज कम ज़्यादा नहीं होगा। और सेकंड सर्किट है, यहाँ एक Buzzer लगाए हैं और ये मॉसफेट जैसे वैसे था। अब इसको हम चालू करके देखेंगे। जब हम फ्रीक्वेंसी चेंज करते हैं, अब देखिए इसका जो ऑडियो है कैसे चेंज होता है। फ्रीक्वेंसी हम चेंज करते जा रहे हैं और जब ड्यूटी साइकिल चेंज करते हैं इसका साउंड बढ़ते जाएगा और कम करने से साउंड कम होते जाएगा। अब आए एक DC Motor लगा के कैसे काम करना पड़ता है। वही सेम एक मॉसफेट लगाए हैं, इसका आउटपुट से गेट को दिए हैं और ये सर्किट है। चलिए इसको देखते हैं वो कैसे काम करता है। यहाँ हम पल्स विड्थ देखते हैं, थोड़ा पतला से मोटा होते जा रहा है। ये सिमुलेशन सर्किट है, स्पीड बढ़ते जा रहा है। यहाँ भी हम जब अगर ड्यूटी साइकिल चेंज करते हैं, आप इसके देखिए ये स्पीड जो है ना वो बढ़ते जाएगा, ये स्पीड बढ़ते जाएगा। हम ड्यूटी साइकिल को बढ़ाते जा रहे हैं, स्पीड बढ़ते जाएगा। यहाँ भी फ्रीक्वेंसी चेंज करने से कोई वोल्टेज चेंज का इफेक्ट नहीं होगा। ये देखो, ये हम अभी 49%, 50% ड्यूटी साइकिल पे गए हैं। इवन जब हम 100% ड्यूटी साइकिल को जाएंगे, ये सबसे मैक्सिमम स्पीड उसका हो जाएगा। तो ये रहा कैसे PWM में ड्यूटी साइकिल चेंज करके motor speed, normal DC motor speed का चेंज किया जा सकता है। अब आया 95, 96, 97, 98, 99 एंड 100%। यह है फुल स्पीड। ये एक छोटा सा motor gear motor है। और यह है फाइनली एक servo motor लगा के, servo motor का तीन कनेक्शन हम बताए थे। एक इसका सेंसिंग है, सेंसिंग को डायरेक्टली PWM आउटपुट से दिए हैं और इसका जो सप्लाई डायरेक्ट दिए हैं। एक डायोड रहता है फॉर प्रोटेक्शन, वो प्रोटेक्शन के लिए रहता है। यह रहा इसका सर्किट, servo motor कैसे यूज़ करते हैं। यह रहा इसका सिमुलेशन सर्किट, मतलब 90 डिग्री पीछे और 90 डिग्री आगे। और एक्चुअल ऑपरेशन जो है इसका अभी हम देखते हैं, जैसे ड्यूटी साइकिल हम बढ़ाते जा रहे हैं तो ये वन मिली सेकेंड से टू मिली सेकेंड जो हम बताए थे वैसे हो रहा है।